नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आप सभी को लंबे समय से इंतज़ार करवाने वाले इंस्टीट्यूट को लेके। एम्स पटना ने आखिरकार NORCET 5 के DOCUMENT VERIFICATION के रिगार्डिंग अपनी अपडेट दे दी है, जो कि आज की अपडेट है नाइन्थ ऑफ नवंबर की आप देख पा रहे हैं। तो दीपावली से पहले दीपावली बनाने का मौका आप सभी को मिला है और सभी जो एम्सेज हैं अब उनके DOCUMENT VERIFICATION की डेट आ चुकी है। अब कोई भी एम्स रिमेनिंग नहीं रहा है। 19 के 19 एम्स की डेट आ चुकी है। आपको हमारे इसी चैनल पर एक प्ले लिस्ट है NORCET 5 के नाम से, वहाँ पर आप जाइएगा, सारे जो भी आपके एम्सेज हैं उनकी डेट मिल चुकी है। एम्स जम्मू है उसकी डेट नहीं आएगी DOCUMENT VERIFICATION के लिए, उसके डायरेक्ट अपॉइंटमेंट लेटर ही आते हैं। तो इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे कि जो एम्स पटना है उसने यहाँ पर लिस्ट जारी की है एलिजिबिलिटी लिस्ट को लेके और प्रोविजनल एलिजिबल CANDIDATE हैं। तो देखिए, आप सभी का जो DOCUMENT VERIFICATION है, जिनको भी एम्स पटना अलॉट हुआ है उनका DOCUMENT VERIFICATION ऑनलाइन करवा लिया गया है। इसीलिए इस बार थोड़ा टाइम लग गया एम्स पटना को, वरना इतना टाइम नहीं लगता है। तो जैसे ही आपने जो डॉक्यूमेंट एम्स दिल्ली की साइट पे अपलोड किए थे, उन्हीं डॉक्यूमेंट की डिटेल को जब आपने NORCET 5 का फॉर्म भरा था, जो भी आपने उसमें डिटेल भरी थी, आपका नाम, फादर नेम, आपका एड्रेस, आपने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी लगाया था, वो डिटेल और आपने जो डिटेल अपलोड की है उन डिटेल को मैच किया गया है। अगर मैच किया गया है, उसमें कोई कमी निकली है तो आपको मेल आया है। अब आपके पास जो मेल आया है उसके ऊपर आपको कुछ सेंड करना पड़ेगा, वही डॉक्यूमेंट जिस डॉक्यूमेंट में आपके कमी है। डिटेल में डिस्कस करेंगे, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। जिनको यहाँ पर एलिजिबल माना गया है, जिनको यहाँ पर प्रोविजनल एलिजिबल माना गया है, सभी CANDIDATE के लिए कुछ ना कुछ अपडेट है। देखिए साथियों, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये जो लिस्ट है जिसमें आप सीरियल नंबर 1 से लेकर नीचे तक चल रहे हैं, ये CANDIDATE हैं जो एलिजिबल हैं, मतलब इनके DOCUMENT VERIFICATION में कोई भी कमी नहीं निकली है, इनको अपॉइंटमेंट लेटर मिल जाएगा। अब एम्स पटना का रूल साथियों सबसे बेकार यही है कि एलिजिबल जो CANDIDATE है उनको अपॉइंटमेंट लेटर मिल जाएंगे और जो CANDIDATE प्रोविजनल एलिजिबल हैं उनको लेट मिलते हैं। थोड़ी सी दिक्कत यही होती है, जिनका भी DOCUMENT VERIFICATION में कोई भी कमी आ जाती है तो उनकी ज्वाइनिंग थोड़ी सी डिले हो जाती है। हालांकि अदर एम्स में ऐसा नहीं है, लेकिन एम्स पटना ऐसा ही करता है। इसके अलावा आपको बताएं, यहाँ पर जो भी CANDIDATE हैं, अभी तक आप जो ये लिस्ट देख पा रहे हैं ये एलिजिबल CANDIDATE की लिस्ट है। तो यहाँ पर टोटल 196 जो CANDIDATE हैं उनको एलिजिबल माना गया है NORCET 5 की ज्वाइनिंग के लिए। अब ये जो सेकंड लिस्ट यहाँ पर दी गई है, इन सभी CANDIDATE को प्रोविजनली एलिजिबल माना गया है। मतलब ये है कि इनके डॉक्यूमेंट में कोई ना कोई कमी निकली है। और कमी क्या निकली है देखिए, जैसे जिनके रैंक 1045 है उन्होंने प्रॉपर एनओसी नहीं दी है और scan copy original Aadhaar card की सबमिट नहीं की है।
तो अब आपको क्या करना है, जीमेल है एक, उस जीमेल पे जाना है। हम आपको बताएंगे, सारी बातें आपको बताने वाले हैं। जो भी CANDIDATE हैं जिनके DOCUMENT में कोई भी कमी रही है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। हर एक समस्या का जो सॉल्यूशन है, जो समाधान है, वो हम आपको देने वाले हैं। तो आपको करना क्या है, जो भी CANDIDATE प्रोविजनली एलिजिबल हैं उनसे जो DOCUMENT मांगा गया है केवल वही DOCUMENT AIIMS Patna को जीमेल पे सेंड करना है। हालांकि सेंड करने की लास्ट डेट भी यहाँ पर दी गई है, अगर आप उसके बाद में सेंड करते हैं तो फिर आपको समस्या हो सकती है। आप जो भी जस्टिफिकेशन देने वाले हैं उसको वो अप्रूवल नहीं करेंगे। जो CANDIDATE हैं जिनको लग रहा है कि उनके पास वो DOCUMENT नहीं है तो कोई घबराने की बात नहीं है। जैसे सीरियल नंबर जो 4 पे CANDIDATE हैं उनसे बेड स्ट्रेंथ मांगी गई है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट में। तो देखिए, आपने जिस भी हॉस्पिटल में वर्क किया है उस हॉस्पिटल को ये तो पता ही है कि भी हमारे हॉस्पिटल की जो बेड कैपेसिटी है वो इतनी है, 100 बेडेड है, 50 बेडेड है, 200 बेडेड है, तो वो आपको मेंशन करवाना होगा। या फिर आप एक काम कर लीजिए, जिस हॉस्पिटल में आपने काम किया है उस हॉस्पिटल से आप एक लेटर लिखवा लीजिए जहाँ पर ये लिखा हो कि हमारा जो हॉस्पिटल है वो इतने बेडेड है, बस इससे भी आपका काम हो जाएगा। इसके अलावा आपको अपना जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है NURSING का वो यहाँ पे देना होता है। तो देख लीजिए, अब यहाँ पर आपको देखिए करना क्या है। जो भी CANDIDATE हैं जो प्रोविजनली एलिजिबल हैं उनको जो ये जीमेल दी गई है 6 नंबर पर, ऑब्जेक्शन शुड बी ईमेल आपको करना है और ईमेल यहाँ पर दी गई है। आपको अपना रोल नंबर उसमें ऐड करना है, एडवर्टाइजमेंट नंबर क्या है, नाम क्या है और रीज़न क्या है ऑब्जेक्शन का, और आपने क्या जस्टिफिकेशन दिया है। मतलब आपके पास जो ऑब्जेक्शन आया है, जैसे मान लीजिए बेड स्ट्रेंथ का आपके पास आया है, बेड कैपेसिटी मेंशन नहीं है, तो उसके रिगार्डिंग आप क्या जस्टिफाई कर रहे हैं कि हमने क्या किया है, हमने मेंशन कर दिया है, हमने मेंशन नहीं किया है, हॉस्पिटल वाला दे नहीं रहा है, हॉस्पिटल दूर है, जो भी आप अपना बना सकते हैं। लेकिन AIIMS Patna को ये लगना चाहिए, AIIMS Patna सेटिस्फाई होना चाहिए कि आपने जो रीज़न दिया है वो वैलिड रीज़न है। इसके अलावा जो CANDIDATE हैं जो एलिजिबल यहाँ पर पाए गए हैं, उन एलिजिबल CANDIDATE को अपॉइंटमेंट जो लेटर है वो विद इन 3 वीक में मिल जाएगा। ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, नवंबर के एंड में ही आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। मे बी कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में हो जाए, लेकिन नवंबर के लास्ट वीक में ही हो जाएगी। आपको जो भी ऑब्जेक्शन भेजना है, जो ऑब्जेक्शन आपको मिला है उसका जो सॉल्यूशन आपको भेजना है, उसकी जो लास्ट डेट है वो फिफ्टीन, फिफ्टींथ ऑफ नवंबर रखी गई है। तो 15 नवंबर तक लास्ट डेट है, आप रात को 12 बजे तक भेज सकते हैं। उसके बाद आपको कोई अनदर चांस नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा जब भी आप ज्वाइनिंग के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपका DOCUMENT VERIFICATION होने वाला है। तो फिजिकल DOCUMENT VERIFICATION आपका ज्वाइनिंग के टाइम होगा, ऑनलाइन हो चुका है। वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद।